नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Good Morning Swadesh. और इस शो में हम आगे आपको बताएंगे सुबह सुबह पहले क्यूज किस तरह से मिल रहे हैं एशियाई बाजारों से और global market कैसे लग रहे हैं आज के लिए, ट्रेड सेटअप कैसा है ये भी आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद खबरों वाले शेयर्स, कमोडिटी और ब्रोकरेज हाउस के रिपोर्ट्स पर भी हमारी नजर होगी। चलिए शो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एशियाई मार्केट की बात करें तो पॉजिटिव ओपनिंग आज दिख रही है। SGX Nifty करीब 26 अंक ऊपर है आज और बाकी इंडाइसेस भी देखें, चीन को के बाजारों को छोड़ दे तो बाकी सभी इंडाइसेस हरे निशान में ही कारोबार कर रहे हैं। हांगकांग के बाजार करीब 11 अंक ऊपर है, कोरिया के बाजारों में 14 अंकों की मजबूती है, जापान के बाजार 218 अंक मजबूत हैं। तो इस वक्त हम देख रहे हैं कि जितने भी इंडाइसेस हैं वो हरे निशान में ही हैं, इंक्लूडिंग SGX Nifty. लेकिन चीन के बाजारों में अगर देखेंगे तो वहां पर हल्की नरमी है और 10 अंकों की वीकनेस शंघाई में देखने को मिल रही है। तो यहाँ से तो पॉजिटिव क्यूज हैं, लेकिन बाकी अगर ग्लोबल मार्केट्स के क्यू पर नजर डालेंगे तो कल भी डेट सीलिंग को लेकर जो चर्चा चल रही थी उसी पर फोकस रहा। हालांकि कुछ फैसला नहीं निकला, लेकिन बयान आ रहे हैं एक के बाद एक, वो हम आपके सामने एक एक करके रखेंगे। डाउ जोन्स की बात करें तो वहां पर करीब आधा परसेंट की कमजोरी थी, 140 अंकों की वीकनेस देखने को मिली। लेकिन वहीं दूसरी तरफ नैस्डैक में शानदार तेजी थी। डेट सीलिंग की चर्चा और फेड की तरफ से जो एक के बाद एक ब्याज दरों को लेकर कमेंट्स आ रहे हैं, उसके बीच हमने देखा कि नैस्डैक में अच्छी मजबूती थी, करीब आधा परसेंट की। और अगर क्लोजिंग के लिहाज से बात करें तो अगस्त के बाद हाईएस्ट क्लोजिंग देखने को मिली अपने ऊपरी स्तर पर और इंट्राडे लेवल्स में भी ऊपरी स्तरों पर ही थे नैस्डैक के नैस्डैक इंडेक्स। तो अगस्त के बाद हमने देखा कि अच्छी मजबूती आई थी नैस्डैक में। S&P 500 दिन भर दायरे में रहा, लेकिन जो क्लोजिंग हुई वो हरे निशान में ही हुई। तो डाउ जोन्स अमेरिकी बाजारों से काफी मिले जुले क्यूज हैं। अब कल जो डेवलपमेंट हुआ, कल हमने जैसे आपको बताया भी था कि प्रेसिडेंट जो बाइडेन और हाउस स्पीकर केविन मैकार्थी के बीच डेट सीलिंग को लेकर चर्चा हो रही है। कुछ फैसला तो नहीं आया, लेकिन मैकार्थी की तरफ से कुछ कमेंट्स आए हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बाइडेन के साथ हुई चर्चा को काफी प्रोडक्टिव और प्रोफेशनल बताया। उन्होंने कहा कि अभी 11 दिन का समय बाकी है, डेडलाइन उनके दिमाग में है और जब तक इस पर फैसला हो नहीं जाता वो रोज इस पर चर्चा करेंगे। हो सकता है इलेवेंथ आवर डिसीजन यहाँ पर देखने को मिले, लेकिन पूरी कोशिश यही रहेगी कि ठीक तरीके से इस पर सहमति बने दोनों ही पार्टीज के बीच और कुछ कंस्ट्रक्टिव फैसला यहाँ पर सामने निकल कर आए, इसी पर दोनों की कोशिश है। तो फिलहाल मैकार्थी की तरफ से ये बयान की चर्चा सही चल रही है, सही डायरेक्शन में है, जल्द ही इस पर फैसला देखने को मिलेगा। उसके बाद हमने देखा कि काफी मिला जुला रिएक्शन यहाँ पर दुनिया भर के बाजारों से आया। एशियाई बाजार हमने आपको बताया ही पॉजिटिव हैं। यूरोप के बाजार भी कल मिले जुले ही यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली। वहां पर ग्रीक के चुनाव भी चल रहे हैं तो उस पर भी सबकी नजर टिकी हुई है।
एक्शन दिखा कल बॉन्ड मार्केट और कमोडिटी सेगमेंट में। डेट सीलिंग की चर्चा के बीच हमने देखा कि बॉन्ड यील्ड्स 3.7 परसेंट के पार अब निकल चुके हैं और अब यहाँ पर ब्याज दरों को लेकर भी फेड ऑफिशियल के, के तरफ से काफी मिले जुले स्टेटमेंट्स आ रहे हैं। तो उन सब के बीच हमने देखा कि बॉन्ड मार्केट्स और कमोडिटी मार्केट में भी उतार चढ़ाव रहा। डॉलर इंडेक्स मजबूती जारी है, 103 के पार अभी भी बरकरार है। सोने में हमने देखा कि हल्की वीकनेस आई और यहाँ पर भी फेड ऑफिशियल्स की तरफ से कुछ मिले जुले बयान आए, डेट सीलिंग पर चर्चा आगे है तो वहाँ पर अभी कुछ क्लैरिटी नहीं मिल रही, इसके चलते हमने सोने में कल हल्की वीकनेस देखी। कच्चे तेल में दोनों साइड के फैक्टर्स काम कर रहे थे, एक तो डॉलर में मजबूती आई तो कच्चे तेल को बढ़ने नहीं दिया, वहीं दूसरी तरफ सेकेंड हाफ एफ I twenty four में डिमांड में सुधार की बात की जा रही है और इस बीच कनाडा और ओपेक प्लस देशों से सप्लाई में भी पिछले हफ्ते कमी देखने को मिली। तो इन सब के चलते हमने देखा कि कच्चे तेल में एक बढ़त जरूर नजर आई, लेकिन ऊपरी स्तरों से दबाव रहा। तो यहाँ पर दोनों साइड के फैक्टर्स कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। बट ओवरऑल अगर हम बात करेंगे तो अब सबकी नजर अटकी हुई है डेट सीलिंग पर से जुड़े हर बयान पर, हर प्रोग्रेस पर, और इसके अलावा कल फेड के मिनट्स भी आने वाले हैं तो उनकी भी नज़र है, वहाँ वहाँ पर भी नज़र रहेगी कि ब्याज दरों को लेकर किस तरह के स्टेटमेंट्स यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, वहाँ पर भी हमारी नज़र रहेगी। तो ये कुछ बड़े इवेंट्स होने वाले हैं आने वाले कुछ हफ्तों में जहाँ फोकस रहेगा। इस बीच एफ और डी के आंकड़े अगर देखें तो यहाँ से भी पॉजिटिव ही क्यूज मिल रहे हैं। कैश मार्केट में देखेंगे तो एफ ने 922 करोड़ की खरीदारी की है भारतीय बाजारों में। डीआईआईज ने, घरेलू निवेशकों ने 604 करोड़ की खरीदारी की है। इसके अलावा इंडेक्स फ्यूचर में देखेंगे तो एफआईएस ने आंकड़ा छोटा है लेकिन नेट नेट बिकवाली खरीदारी का ही आंकड़ा नजर आ रहा है। इंडेक्स ऑप्शन में अगर देखेंगे तो यहाँ पर 38 करोड़ की, माफ कीजिएगा, स्टॉक फ्यूचर में 1126 करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है, स्टॉक ऑप्शन में 201 करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा यहाँ पर नजर आ रहा है। तो ओवरऑल अगर आप बात करेंगे तो यहाँ से भी जो क्यूज मिल रहे हैं वो पॉजिटिव ही हैं। अब आगे बढ़ते हैं और ऐसे में भारतीय बाजारों में क्या करें, क्योंकि यहाँ पर भी काफी मिक्स्ड कारोबार था। Nifty तो एक तरफ अच्छी तेजी थी 111 अंक ऊपर, लेकिन बैंक Nifty में कल हमने हल्की वीकनेस देखी। तो ऐसे बड़े इवेंट्स भी लाइनअप है, सीरीज की एक्सपायरी होने वाली है, तो भारतीय बाजारों को कैसे ट्रेड करें आ, ये भी समझ लेते हैं। और हमारे साथ इस वक्त नितिलेश जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। Nitilesh, thank you so much ET now Swadesh को समय देने के लिए। गुड मॉर्निंग। क्या करें आज भारतीय बाजारों में?
गुड मॉर्निंग। देखो, पहले तो मैं एक चीज कहना चाहूँगा कि जो मार्केट एक टाइट रेंज में फंसा है, नीचे में 18,100 से लेके ऊपर में 18,350 एक 200 से लेके 250 पॉइंट की रेंज में मार्केट लास्ट कुछ दिनों से वक्त बिता रहा है। तो मेरे हिसाब से इवेंट आगे भी है और थोड़ा सा ये जो माहौल है मेरे हिसाब से सेल ऑन राइज का मार्केट है और यहाँ पे मैं सेल जाना पसंद करूंगा क्योंकि रिस्क रिवार्ड रेशियो फेवर में जो है वो सेलर्स के फेवर में है। नीचे से अगर हम लोग देखेंगे ऑलमोस्ट 1500 पॉइंट का रैली हो चुका है और एक डीप एक्सपेक्टेड है मुझे, तो यहाँ पे आप इंडेक्स में शॉर्ट पोजीशंस बना के चल सकते हो। Nifty का रेंज जो मेरा होगा अठारह हजार तीन सौ पचास से लेके अठारह हजार चार सौ पचास, ये बेस्ट बिकवाली का रेंज होगा। ऊपर में छह सौ का एक स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस आप मेंटेन कर सकते हो और मेरा जो व्यू होगा वो पोजिशनल व्यू होगा। आप एक से डेढ़ महीने के लिए मार्केट में पूरा सेल ऑन राइज करके चल सकते हो। नीचे में एक बार हम लोग सत्रह हजार चार सौ से लेके सत्रह हजार ये लेवल भी देख सकते हैं। और इंडेक्स में अगर हम लोग बैंक Nifty की तरफ देखेंगे तो 43,800 मुझे लग रहा है कि मेक और ब्रेक लेवल होगा। इसके नीचे अगर बाजार फिसलता है तो हम लोग अपनी शॉर्ट पोजीशंस बनाएंगे। 41,100 का हमारा स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस होगा और पहला जो टारगेट होगा वो होगा 43,000 का और नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो 42,000 का। बैंक Nifty में हमें दो से पांच दिन का एक व्यू बना के चलना चाहिए और Nifty में हमारा पोजिशनल व्यू होगा जो बड़े टारगेट के लिए हम लोग प्लान करेंगे।
हम्म, ठीक है, तो Nifty में भी आपको टारगेट सुझा दिया है, बिकवाली करने की राय। क्लियर का टारगेट अठारह हजार के लेवल्स के लिए आप कर सकते हैं, स्टॉप लॉस होगा अठारह हजार छह सौ का। बैंक Nifty में भी बिकवाली करके चलिए, फोर्टी थ्री एट हंड्रेड के नीचे स्टॉप लॉस चौवालीस एक सौ का टारगेट फोर्टी थ्री थाउजेंड का यहाँ पर सुझा रहे हैं। तो दोनों में ही क्लियर कट स्ट्रैटेजी आपको बता दी गई है। फिलहाल एक बिकवाली की रणनीति है दोनों ही इंडाइसेस में। नितिलेश, इसके अलावा स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति क्या होगी आपकी तरफ से?
स्टॉक स्पेसिफिक में एक मेरा सेल कॉल होगा और एक में मैं लॉन्ग करना पसंद करूंगा। टीवीएस मोटर के साथ मैं एक कंडीशनल सेल करूंगा, 1235 के नीचे बिकवाली करूंगा, 1255 का स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस होगा और टारगेट जो होगा वो 1150 का होगा। मुझे लग रहा है कि जून के फर्स्ट वीक या फिर 10 तारीख की एक टारगेट आना चाहिए। थोड़ा सा पोजिशनल व्यू लेके हम लोग चलेंगे, तो जिनको भी शॉर्ट करना होगा वो जून की एक्सपायरी में शॉर्ट करे। और दूसरा जो काउंटर होगा वो होगा भारती एयरटेल। काफी दिनों से भारती एयरटेल 790 से लेके 800 इस रेंज में काफी टाइम बिता रहा है और मुझे लग रहा है कि अगर इस स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया 807 रुपए का तो हम लोग दो दिन का टारगेट प्लान करेंगे 820 का, 800 रुपए के स्टॉप लॉस के साथ। 807 ब्रेक होने के बाद ही इसमें लेते हैं। 820 को अगर ये सस्टेन कर देता है तो हम लोग इसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे 900 रुपए के टारगेट के लिए।
हम्म, ठीक है, तो भारती एयरटेल में खरीदारी करने की राय नितिलेश की तरफ से। और इसके अलावा एक सेल कॉल है टीवीएस मोटर्स में, यहाँ पर आप बिकवाली करके चलिए 1150 के लेवल्स के लिए। आगे हम आपके साथ कुछ और भी ट्रेडिंग आइडियाज शेयर करेंगे, लेकिन चलिए अब रुक करते हैं खबरों पर और नतीजे कौन-कौन से आए कल बाजार बंद होने के बाद। शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूरी डिटेल्स लेकर। शरद गुड मॉर्निंग, बताइए पहले नतीजों से शुरुआत कीजिए।
Good morning पूजा। तो सबसे पहले नतीजों के बारे में बात करते हैं तो पीबी फिनटेक जो है फोकस में आएगा। अब यहाँ पे देखा जाए तो आप कह सकते हैं कि एक अच्छी ग्रोथ देखने मिली है और अनुमान से बेहतर नतीजे देखने मिले हैं। बीपीसीएल ऑफकोर्स और ओएमसी कंपनीज की मार्केटिंग मार्जिन्स में एक अच्छी सुधार देखने मिली है और यहाँ पे भी जो है स्ट्रॉन्ग नंबर्स आपको सीक्वेंशियल बेसिस पे देखने मिल रहे हैं। कैमलिन लाइफ साइंस के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी अच्छे नंबर देखने मिले और एबिटा में लगभग 80 परसेंट का जो है बड़ा उछाल देखने मिला है। और इसके अलावा श्री सीमेंट की बात करें तो largely inside inline set of numbers देखने मिली है और जो टोटल सेल्स वॉल्यूम है वो भी सीक्वेंशियली एक ग्रोथ नंबर्स दिखाए हैं। गुजरात अल्कलीज की बात करें तो largely inline set of numbers आए हैं और अगर देखा जाए तो नेट प्रॉफिट में लेकिन थोड़ी सी दबाव ज़रूर है, 18 परसेंट डाउन है। बोरोसिल के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है वीक नंबर्स देखने मिले हैं। यहाँ पे रेवेन्यू हालांकि 18 परसेंट ऊपर पर एबिडा में जो है चोट लगी है, ऑलमोस्ट 46 परसेंट का डिग्रोथ आया है। सनसेरा इंजीनियरिंग की बात करें तो overall weak set of numbers देखने मिला और हाल ही में लिस्टेड भी थी ये कंपनी, लेकिन जो मार्जिन है वहाँ पे 130 बेसिस पॉइंट्स का गिरावट आपको जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने मिला है। केप्री ग्लोबल के नंबर्स जो है ओवरऑल थोड़े डिसेंट सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम में 30 परसेंट का इजाफा भी हुआ है, एसेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट हुई है। और आखिर में बात करूंगा फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज़ का, यहाँ पे वीक नंबर्स देखने मिली हैं। एबिडा 18 परसेंट गिर गया है और पैट देखे तो वहाँ पे भी जो है 60 परसेंट से ज़्यादा का गिरावट देखने मिला है।
हम्म, ठीक है, तो ये सारे नंबर्स हैं, कुछ नतीजे आ, काफ़ी अच्छे आए हैं कुछ अनुमान के मुताबिक, और इसके अलावा कुछ नतीजों में यहाँ पर दबाव भी देखने को मिला है। पूरा एनालिसिस आपको अभी शरद करके बता रहे थे। शरद, इसके अलावा खबरों वाले शेयर्स कौन-कौन से हैं?
जी बिल्कुल पूजा, तो सबसे पहले जेएसडब्ल्यू स्टील फोकस में रहेंगे और कल दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आए थे। एक तो उनका करार हुआ है जापान की जे एफ ई स्टील के साथ, अब यहाँ पे वो बनाने वाले हैं इलेक्ट्रिकल स्टील, और इसके अलावा उनकी यूनिट ने जो है लगभग 100 परसेंट स्टेक जो है नेशनल स्टील में खरीदने वाले हैं 621 करोड़ रुपए में। तो इन स्टॉक को ज़रूर फोकस में रखिएगा। कैप्री ग्लोबल भी फोकस में रहेगा, हालांकि नंबर्स तो अच्छे आए हैं लेकिन उनकी जो फंड रेजिंग प्लान है उसको डेफर कर दिया गया है। कल जो थी, कल रात आने वाली थी फंड रेजिंग प्लान के डिटेल्स, लेकिन मैनेजमेंट ने डेफर कर दिया है। और उनके जो मैनेजमेंट है एमडी राजेश शर्मा, अब वो जो है सीएफओ का भी पोस्ट संभालेंगे एटलीस्ट एक साल तक के लिए। बालमर लॉरे में बोर्ड मीटिंग रहेगा बोनस इशू के लिए, मई ट्वेंटी फिफ्थ को ये मीटिंग है। आईटीआई को लगभग 4000 करोड़ का ऑर्डर आ चुका है बीएसएनएल से, ऑफकोर्स उनके जो फोर जी को लेके है ओवरऑल आइडियाज़। कोल इंडिया की बात करें तो उनकी वेज रिवीजन जो पैक्ट होती है वो अब कंक्लूड हो गई है।
एग्रीमेंट में लगभग 25 परसेंट हाइक रहने वाली है अलाउंसेज में आपके नॉन एग्जीक्यूटिव वर्कर्स को लेके। इसके अलावा जो है डील्स बहुत हुए हैं। अब यहाँ पे जो है डील्स पे फोकस करते हैं तो यहाँ पे इंक्लूड करेंगे ग्लैंड फार्मा में मॉर्गन स्टैनली फंड्स ने जो है लगभग 10 लाख शेयर्स की बिकवाली की है। कोकियो कैमलिन में इक्विटी इंटेलिजेंस ने 5 लाख शेयर से ज़्यादा एक्वायर किया है। अब याद रखिए इक्विटी इंटेलिजेंस जो है एस इन्वेस्टर पोरिंजो वेलियात द्वारा प्रमोटेड कंपनी है और वहीं पे मैट्रिमनी डॉट कॉम में कार्नेलियन एसेट एडवाइजर्स ने भी एक लाख शेयर से ज़्यादा का एक्विजिशन किया है और ये प्रमोटेड है विकास खेमानी से। मैक्स हेल्थ केयर में जीक्यूजी पार्टनर्स फंड ने जो है पचहत्तर लाख शेयर्स की एक्विजिशन की है। वेदांता भी फोकस में रहेगा और पहला डिविडेंड वित्त साल 2024 का डिक्लेयर किया गया है साढ़े अठारह रुपये प्रति शेयर का। और अगर डिविडेंड यील्ड देखें तो लगभग छः परसेंट से ज़्यादा का डिविडेंड यील्ड आ रहा है, तो इसको ज़रूर फोकस में रखिएगा। और आखिर में मैं बात करूंगा वेरांडा लर्निंग एक्विजिशंस का। कल देर रात जो है कंपनी ने अनाउंस किया कि उन्होंने सात कंपनीज की टोटल एक्विजिशन की है अपनी होली ओन्ड सब्सिडरी द्वारा। इन टोटल एक्विजिशंस का कॉस्ट लगभग 400 करोड़ पड़ रहा है, लेकिन याद रखिए जो एक्विजिशंस होने वाली है वो कंपनी को एबिडा का लगभग आप कह सकते हैं 50 करोड़ कंट्रीब्यूशन करने वाला है। और ओवरऑल जो है देखा जाए कंपनी का जो एबिडा है वो 100 करोड़ हो सकता है एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए। तो इम्पोर्टेंट फॉरवर्ड गाइडेंस जो है वेरेंडा लर्निंग सोल्यूशन से देखने मिल रहा है।
हम्म all right, thank you Sharad ये सारी डिटेल्स के लिए। तो ढेर सारे नतीजे आए हैं, खबरों वाले शेयर्स भी काफ़ी सारे हैं, वेदांता जैसे स्टॉक, जेएसडब्ल्यू स्टील, केपरी ग्लोबल और ग्लैंड फार्मा, यहाँ पर भी काफ़ी ढेर सारे फंड एक्शन से जुड़ी भी खबरें आज आई हैं, तो इन पर आप नजर रखिए। चलिए एक छोटे से ब्रेक के लिए हम यहाँ पर रुकेंगे और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कमोडिटी मार्केट में किस तरह का एक्शन एक्सपेक्टेड है आज, और इसके अलावा ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स भी आपके सामने रखेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। चलिए अब आपको बताते हैं कि ब्रोकरेज हाउस के रडार पर कौन-कौन से स्टॉक्स हैं। वामाक्षी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरी डिटेल्स के साथ। वामाक्षी गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम एक्साइड के साथ। जेपी मॉर्गन की तरफ से रिपोर्ट है और इनका कहना है कि विजिबिलिटी सुधर रही है लिथियम आयन प्रोजेक्ट में, काफ़ी पॉजिटिव कमेंट्री भी है ईवी बैटरी और कोर लीड एसिड बिजनेस के मार्जिन्स को लेकर। मजबूत बैलेंस शीट और अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस के चलते जेपी मॉर्गन ने अपनी ओवरवेट की राय को बरकरार रखा और अपना टारगेट प्राइस भी बढ़ाकर 245 प्रति शेयर पर कर दिया है। बीपीसीएल अगला स्टॉक है हमारे रेडार पर। बैंक ऑफ अमेरिका का मानना है कि कंपनी ने क्वार्टर फोर में जो मुनाफा रिपोर्ट किया था 7,840 करोड़ का, ये एक डेकेडल हाई पे है। Q4 के अर्निंग्स लार्जली रिफाइनिंग और हायर डोमेस्टिक सेल्स के चलते अनुमान से मजबूत कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं, मगर इसके बावजूद बैंक ऑफ अमेरिका ने अपनी अंडर परफॉर्म की राय को बरकरार रखा है टारगेट प्राइस 315 के साथ।
पावर ग्रिड अगला स्टॉक है हमारे रेडार पर। सिटी का मानना है कि रिलेटिवली स्टेबल बिजनेस मॉडल है कंपनी का, हेल्दी रिटर्न ऑन इक्विटी के साथ। मीडियम टर्म पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि renewables linked transmission capacities growth initiatives को सपोर्ट कर सकते हैं और ओवरऑल सिटी की तरफ से खरीदारी की राय आ रही है और इनफैक्ट उन्होंने अपना टारगेट प्राइस बढ़ाकर 288 प्रति शेयर पर कर दिया है। आखिर में हम फोकस करेंगे श्री सीमेंट पर। कंपनी के नतीजे के बाद हम देख रहे हैं कि काफ़ी सारे ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आ रहे हैं। लार्जली ब्रोकरेजेस का कहना है कि इबिटा अनुमान से थोड़े कमज़ोर कंपनी ने रिपोर्ट किया है। सीमेंट वॉल्यूम्स हालांकि 10% ईयर ऑन ईयर बढ़े हैं इंडस्ट्री वाइड डिमांड पिकअप के चलते, मगर cost of ton, cost per ton higher था। फ्यूल कॉस्ट ने सरप्राइजिवली नेगेटिवली सरप्राइज किया है और उसी के चलते कॉस्ट पर टन कंपनी का थोड़ा हायर रहा है और इसी के चलते इबिटा पर इम्पैक्ट दिखा है। तो ओवरऑल अगर हम देखें मॉर्गन स्टैनली की तरफ से इक्वल वेट की राय आ रही है 225,600 के टारगेट प्राइस के साथ और जेफरीज की तरफ से होल्ड की राय आ रही है 21,850 के टारगेट प्राइस के साथ।
हम्म, थैंक यू मामाक्षी ये रिपोर्ट्स बताने के लिए। अब आगे बढ़ेंगे और कमोडिटी मार्केट्स में क्या एक्सपेक्टेड है आज, क्या क्या एक्शन देखने को मिल सकता है, ये बताने के लिए हमारे साथ एसएमसी ग्लोबल की वंदना भारती जुड़ चुकी हैं। वंदना गुड मॉर्निंग। सोने चांदी से पहले शुरुआत करते हैं, कल हल्की हमने वीकनेस देखी, आ, आज भी क्या वो वीकनेस कंटिन्यू रह सकती है या फिर बाय ऑन डिप्स की रणनीति आप सुझाएंगी?
जी पूजा, मुझे लग रहा है कि वीकनेस यहाँ पे कंटिन्यू हो सकता है। मार्केट में डेटा तो यहाँ पे नेगेटिव है, लेकिन जो मेजर अटेंशन है वो डेट सीलिंग पे ही है और यहाँ पे पॉजिटिव आउटकम आने की उम्मीद है। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे एक प्रेशर देखा जाएगा सोने चांदी पे और इसकी वजह से देखा जाए तो डॉलर इंडेक्स में एक बढ़त आ रही है। 103.7 का मेरा टारगेट है डॉलर इंडेक्स में और यहाँ पे एक प्रेशर उसकी वजह से देखा जाएगा गोल्ड सिल्वर में। 60,200 के लेवल पे सेल करना चाहिए। 59,900 का जो लेवल है वो आ सकता है यहाँ पे। स्टॉप लॉस लगाना होगा 60,350 और इंटरनेशनल मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग सेशन में भी यहाँ पे डाउन है, तो हो सकता है कि एक गैप डाउन ओपनिंग भी यहाँ पे देखने को मिले गोल्ड में।
हम्म, ठीक है, तो गोल्ड पे तो क्लियर कट व्यू बिकवाली का ही प्रेशर हावी रह सकता है। 59,900 के लेवल्स के लिए आप बिकवाली करके चल सकते हैं सोने पर। वरना एक बार कच्चे तेल पर भी अपना व्यू शेयर करिए, किस तरह की चाल लग रही है, क्या कोई ट्रेडिंग रणनीति शेयर करेंगे या फिर अभी अवॉइड करना चाहिए कच्चे तेल में, क्योंकि दोनों साइड के फैक्टर्स हम देख रहे हैं यहाँ पर प्ले आउट हो रहे हैं।
जी बिल्कुल, यहाँ पे कच्चे तेल में देखा जाए तो आ, आ, दोनों ही साइड का मूव है, एक मिक्स फिगर की तरह यहाँ पे आ, काम हो रहा है। आ, मेरे ख्याल से आज इन्वेंट्री मतलब यहाँ पे कल के दिन में इन्वेंट्री यहाँ पे थोड़ी सी कम होके आने की उम्मीद है और एक अपसाइड जो है वो यहाँ पे फिलहाल बन रहा है और लेकिन अपसाइड यहाँ पे केप्ट रहेगा, ये मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि मुझे लग रहा है कि अपसाइड यहाँ पे केप्ट रहेगा। इंटरनेशनल मार्केट में भी यहाँ पे 40 सेंट्स के करीब ये अपसाइड की ट्रेड कर रहा है। 6010 एक लेवल रहेगा जहाँ पे बाइंग करनी चाहिए। टारगेट यहाँ पे छोटा सा होगा 6110 का, स्टॉप लॉस यहाँ पे लगाना होगा 5970 का। तो छोटे पॉइंट्स के लिए यहाँ पे बाय करके चल सकते हैं, लेकिन जो अभी मेजर एक ट्रेड कंसोलिडेशन का ही है इस काउंटर में।
हम्म ठीक है। और अब बेस मेटल में कहाँ मौके देख रही हैं आप वंदना?
मुझे लग रहा है कि यहाँ पे इस काउंटर पे एक प्रेशर होगा क्योंकि यूएस से इस बार जितना भी डेटा आना है इस हफ्ते में वो सारे नेगेटिव यहाँ आने की उम्मीद है और डॉलर इंडेक्स में भी बढ़त है, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि एक प्रेशर देखने को मिलेगा। जिंक में काफी फॉल आ चुका है ऑलरेडी, फिर भी मुझे लग रहा है कि मई कॉन्ट्रैक्ट में ट्रिपल टू के लेवल पे एक सेलिंग बनती है, टू सिक्सटीन का टारगेट होगा। स्टॉप लॉस यहाँ पे जरूर लगाना होगा, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 225 का।
ठीक है, थैंक यू वंदना आपका समय देने के लिए और ये रणनीति सुझाने के लिए हमारे दर्शकों को। थैंक यू सो मच आपका। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और अब इक्विटी मार्केट में ट्रेडिंग आइडियाज क्या हैं ये भी आपके सामने एक एक करके रखेंगे। कोटक सिक्योरिटीज ने रिलायंस में खरीदारी करने की राय दी है। 2500 के लेवल्स के लिए आप यहाँ पर बाय कीजिए रिलायंस को और स्टॉप लॉस होगा 2430 का। और दूसरा कॉल है एचडीएफसी लाइफ पर 580 के टारगेट के लिए आप बाय कीजिए, स्टॉप लॉस होगा 560 का। तो दोनों ही Nifty काउंटर्स में खरीदारी करने की राय। प्रभुदास लीलाधर ने दोनों रेलवे स्टॉक्स चुने हैं। रेलटेल इनको अच्छा लग रहा है, 130 का होगा टारगेट, स्टॉप लॉस 116 का देख रहे हैं। और इरकॉन में भी खरीदारी करने की राय देख रहे हैं, 82 के लेवल्स के आसपास आप यहाँ पर बाई कीजिए इरकॉन को। 88 का होगा टारगेट, स्टॉप लॉस 78 का ये देख रहे हैं दोनों इरकॉन में। नितिलेश पावस्कर की तरफ से स्ट्रैटेजी आपको सुबह बताई दी गई थी, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। टीवीएस मोटर्स यहाँ पर बिकवाली की राय उन्होंने दी थी, 1150 का होगा लक्ष्य। और भारती एयरटेल इसको 807 के ऊपर खरीदिए, 820 का होगा लक्ष्य, स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं 800 का। तो आज बड़े Nifty काउंटर्स में रुझान काफी है और रेलवे स्टॉक्स भी अच्छे लग रहे हैं एनालिस्ट को, तो यहाँ पर आप नजर रखिए। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। जाते जाते आपको दिखा देते हैं कि आज कौन कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं जहां पर की आपको नजर रखनी है। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।